हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे सभी केंद्रीय कर्मचारियों के लिए और रेलवे एम्प्लॉयज़ के लिए दोस्तों एक बड़ा अपडेट है और हम बात कर रहे हैं दोस्तों आठवें वेतन आयोग को लेकर दोस्तों, और जो आठवें वेतन आयोग का गठन है दोस्तों, हमने तमाम सारे मुद्दों पर बात किया जहाँ पे 18 महीने का डीए एरियर का लेकर हो गया दोस्तों। उसी तरीके से दोस्तों 50% जो डीए जो है मर्ज होना है उसको लेकर, और ये वो सारी चीज़ें हैं जो हमने पहले भी एक बार बात की है दोस्तों, जहाँ पे जो मार्च का महीना होगा वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और आज सुबह भी हमने बात किया था कि मार्च के महीने में ऐसी ऐसी चीज़ें निकल के आएंगी जो केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और उसके ऊपर बड़े-बड़े फैसले लिए जाने होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने जा रहे हैं जो एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है और जो है वेतन आयोग का गठन। और दोस्तों, वेतन आयोग के गठन को लेकर दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है और हम बात करेंगे दोस्तों जो लेटर निकला है, जो लेटर जारी किया गया उसके बारे में। और जैसा कि दोस्तों हम वीडियो में बात करते हैं, जो भी हम लोग डिस्कस करते हैं उसके पीछे जो है ठोस सबूत होते हैं, लेटर्स होते हैं, उसके पीछे जो है कुछ जो डिफेंस जो वेबसाइट्स है उसकी तरफ से जो नोटिफिकेशन होते हैं उसके ऊपर बात करते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करते हैं जो formation of eight central pay commission को लेकर अभी अपडेट आ रहा है। और यहाँ पे दोस्तों अभी ये जो लेटर है वो फाइनेंस मिनिस्टर को लिखा गया है और इसमें दोस्तों प्रॉपरली दोस्तों 8thpaycommission के ऊपर क्या-क्या अपडेट्स है उसके बारे में लिखा गया है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं डिटेल में कि आठवें वेतन आयोग पर अभी क्या लेटेस्ट जो है अपडेट चल रहा है और इस लेटर में क्या-क्या पॉइंट्स लिखे गए हैं। दोस्तों, और चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, formation of 8th central pay commission और इसमें दोस्तों Shrimati Nirmala Sitharaman honourable ministry of finance को ये लेटर लिखा गया है। और इसमें दोस्तों central pay commission are being constituted at regular interval. जो मेन मुद्दा ये है कि आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि वेतन आयोग का गठन ना हुआ हो। जो वेतन आयोग का गठन है वो हमेशा हर 10 साल में होता रहा है। और इसमें साफ लिखा है दोस्तों, to examine, review, evolve and recommend changes regarding the principles. और इसमें दोस्तों पे हो गया, अलाउंस हो गया और जितने भी बेनिफिट्स है उसको लेकर जितने भी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनके बेनिफिट के लिए दोस्तों हर साल जो है, हर 10 साल में वेतन आयोग का गठन होता है। और दोस्तों बहुत क्लियर कट जो है सरकार के ऊपर जो है क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि जब 10 साल में होता है और 10 साल में हमेशा जो है केंद्रीय कर्मचारियों का और केंद्र सरकार एज ए गुड एम्प्लॉयर अपने कर्मचारियों के विश के लिए, अपने कर्म-, कर्मचारियों के वेलफेयर के लिए हमेशा से दोस्तों अच्छे अच्छे स्टेप्स लेती आई है। Third, fourth, fifth pay commission recommended for consulting permanent machinery to understand periodical review. जो थर्ड हुआ था, फोर्थ हुआ था, फिफ्थ हुआ था, उसमें कहा गया था कि पीरियोडिक रिव्यू होना चाहिए। सिक्स सीपीसी में रिकमेंड किया गया था, its recommendation with effect from 2006। फिर सेवन सीपीसी आया था that the pay matrix may be reviewed periodically without waiting for long period of 10 years. तो जितने भी दोस्तों ये वेतन आयोग गठन हुए, हर वेतन आयोग में जो है केंद्रीय कर्मचारियों के वेलफेयर के लिए कुछ ना कुछ नए चीज़ें स्टैब्लिश की गई थी। सातवें वेतन आयोग में कहा गया था कि 10 साल की वेट मत करो, अगर उसके बीच में अगर कोई पीरियोडिक रिव्यू करना है वो कर दो आप। Since the implementation of seventh pay commission 2016 में हुआ था, many change have taken place in government functioning, performance, size, Indian economy, GDP growth. मतलब सातवें वेतन आयोग के बाद से आज हम जो 2016 से 8 साल हो चुके हैं, बहुत सारी चीज़ें चेंज हो चुकी हैं। और अब जो है एक नया जो वेतन आयोग गठन होना चाहिए उसमें इन सभी चीज़ों को एड्रेस करना चाहिए। तो इसमें साफ-साफ लिखा है दोस्तों कि इन्फ्लेशन में जो हुआ है, erosion of real wages due to inflation, inflation हो गया, condition of service, role, private sector, public, आज की डेट में जॉब्स की जो कंडीशन है, आज की डेट में जो महंगाई दर है, आज की डेट में जो इन्फ्लेशन है, वो सब के सब जो है जो 2016 था उससे जो है काफ़ी ज़्यादा चेंज हो गया है। There are many legal cases pending across the country in various courts regarding anomalies in pay level. आज की डेट में भी दोस्तों बहुत सारे एनॉमलीज पड़े हुए हैं। तो ये सारे के सारे दोस्तों पॉइंट्स हैं जो कि सीधे सीधे जो है फाइनेंस मिनिस्टर में जो है इसको जो है निर्मला सीतारमन को भेजा गया है कि जो चीज़ें 2016 में थी आज की डेट में बहुत बहुत चेंजेस आ गए हैं उसमें। और ये दोस्तों इसलिए पहल की जा रही है, एक तो दोस्तों चुनाव बिल्कुल नज़दीक है, दूसरा दोस्तों आठवें वेतन आयोग पर अभी ज़्यादा चर्चा नहीं हो रही। अगर हम बात करें जितने भी बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल, जितने भी बड़े-बड़े जो है अभी जो मुद्दे उठाए जा रहे हैं, अभी आप देखें O R O P two जो D A fifty percent merge करने के लिए उस पर है और ज़्यादा सा डेट पे जो 18 महीने का डी ए एरियर के लिए। लेकिन यहाँ पे जो मेन मुद्दा है जिसका कि अभी लोगों को तब पता चलता है जब वो वेतन आयोग गठन होता है। सातवें वेतन आयोग के गठन के बाद से बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई थी। मिनिमम पे बहुत बढ़ गया था, उसके बाद से लाइफस्टाइल चेंज हो गया था, क्योंकि एक कमेटी बैठती है और एक लेवल पे आपका सैलरी आता है। अब आठवें वेतन आयोग की बहुत ज़रूरत है, बहुत जल्दी इसको इम्प्लीमेंट होना चाहिए। Therefore it is requested to constitute eighth central pay commission immediately to enable sufficient time to give comprehensive recommendation.
और जो इन्होंने इतनी पूरी कहानी सुनाई है उसमें यही बताया गया है कि जब छठा वेतन आयोग हुआ था तो उसमें दो साल लग गए थे उनको चेक करने में कि क्या क्या चल रहा है, क्या क्या नहीं चल रहा है, किस तरीके से जो है अभी हालात है इस देश के, और उसके बाद से जो है उसके बेस पे जो है फैसले लेने थे। जब सातवां वेतन आयोग चीज़ें और चेंज हुई थी, उसमें ये भी कह दिया गया था कि हो सकता है कि आठवें वेतन आयोग से पहले ऐसी फाइनेंशियल कंडीशन आ जाए, इतनी महंगाई बढ़ जाए कि आपको आठवें वेतन आयोग की भी वेट नहीं करनी पड़े। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि चीज़ें जो है अब सातवें वेतन आयोग से आठवें वेतन आयोग में बहुत चेंज हुई हैं, लेकिन यहाँ पे सरकार का अभी तक कोई भी एक परसेंट भी जहाँ पे ये नहीं दिख रहा कि भाई आठवें वेतन आयोग का एटलीस्ट गठन करें, करंट इन्फ्लेशन देखें, करंट जो है इश्यूज जो आ रहे हैं उसको देखें, वो सब के सब रुका पड़ा है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी जो आठवें वेतन आयोग के लिए जो है काम शुरू हो जाए, क्योंकि जो कमेटी भी बैठेगी वो पूरा का पूरा उनको डिटेल स्टडी करना पड़ेगा, क्योंकि एक बार वेतन आयोग गठन हो जाता है उसके बाद उसमें चेंजेस नहीं होते हैं। तो वेतन आयोग के गठन होने का मतलब यह है कि जो भी उसकी जो रिकमेंडेशन होगी वो सभी के लिए जो है बेनिफिशियल होनी चाहिए। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है ये आठवें वेतन आयोग का गठन, और इसीलिए दोस्तों ये बहुत टाइम पे जो है एक अच्छा जो है एक लेटर जारी किया गया है जो कि सभी को जानना चाहिए। और अब इसमें वेट ये रहेगा कि सरकार की तरफ से इसका क्या जो है जवाब आता है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट है आठवें वेतन आयोग के गठन के लिए, और सिलसिलेवार तरीके से इसमें जो है fifth pay commission, sixth pay commission, seventh pay commission के बारे में बताया गया है कि ये जो है पूरा ट्रेंड था और इसी के बेस पे जो है आज तक काम चलता आ रहा था। तो दोस्तों ये आठवां वेतन आयोग भी आना बहुत ज़रूरी है और ये ऑलरेडी लेटर लिख दिया गया है फाइनेंस मिनिस्टर को। अब देखते हैं दोस्तों इस पर क्या अपडेट आता है। दोस्तों ये था आज का इंपॉर्टेंट अपडेट सभी पूर्व सैनिकों के लिए, केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.